नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं कछुए की अंगूठी की। कहते हैं कछुए की अंगूठी पहनने से धन और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। माँ लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती हैं अगर कोई कछुए की अंगूठी पहनता है तो। कछुए की अंगूठी को किस उंगली में पहनना चाहिए? तो सबसे पहली बात, ये रिंग फिंगर में, यानी कि अनामिका उंगली में, छोटी उंगली के बाद जो उंगली होती है ना, उसमें पहनना है आपको कछुए की अंगूठी। कछुए का मुंह आपकी तरफ होनी चाहिए, यानी कि आप कछुआ जैसे लगे आपको देख रहा है। अब आप समझ जाइए कि कैसे होने चाहिए। आपके घर में अगर धन संबंधी परेशानी है या फिर धन आने के बाद भी नहीं बचता है तो फिर आप कछुए की अंगूठी जरूर ट्राई कीजिए। कहते हैं कि अगर जिस घर में कछुए की अंगूठी होती है या जिस घर के लोग कछुए की अंगूठी धारण करते हैं या फिर आपके घर में कछुआ है, चाहे वो संगमरमर का हो, धातु का हो, और कछुआ को आप अगर है आपके घर में तो आप एक कांच का बाउल लें, उसमें जल रखें, उसमें कछुआ को रखें, यानी पानी में रखना है। तो इससे क्या होगा, धन आएगा, धन की बरसात होगी। कहते हैं कि माँ लक्ष्मी कुछ ज़्यादा ही मेहरबान हो जाती हैं जिनके घर में कछुआ होता है। लेकिन एक बात और है दोस्तों, अंगूठी तो आप खरीद के पहने, पर ये जो कछुआ आपको हमने कहा पानी में रखना है सजावट के लिए, ये अगर कोई आपको गिफ्ट दे तो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। खुद भी खरीद के रख सकते हैं, पर गिफ्ट अगर मिलता है तो बहुत खुशी की बात है। माँ का ये संकेत होता है कि आपके अच्छे दिन आने वाले हैं। आप कछुआ का अंगूठी जब भी लाएं, किसी भी धातु का लाते हैं, तो सबसे पहले कच्चे दूध से और थोड़े से जल से उसको अच्छे से शुद्ध कर लें। अगर कोई मंत्र आता है तो पढ़ लें, नहीं तो गायत्री मंत्र भी आप ग्यारह बार पढ़ सकते हैं। और गायत्री मंत्र है ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। तो इस मंत्र का आप ग्यारह बार पाठ करके भी इस आप कछुए की अंगूठी को शुद्ध कर लें, जागृत कर लें। और फिर सुबह में लगभग नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच आप पहन लें। दो घंटा का टाइम रहेगा आपके पास, आराम से पहन लीजिएगा। आप देखिए कुछ समय में ही आपको फ़र्क महसूस होने लगेगा। धन्यवाद दोस्तों, हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ।